नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर पश्चिम बंगाल से आपको बता रहे हैं, जहां mamata banerjee को एक और बड़ा झटका लगा है। सीबीआई का चिटफंड घोटाले में एक बड़ा एक्शन नजर आया है। टीएमसी के नेता Raju Sahani को सीबीआई ने अरेस्ट कर लिया। Raju Sahani के घर पर सीबीआई ने छापेमारी की, जहां से बताया जा रहा है कि 80 लाख कैश और कई करोड़ों की प्रॉपर्टी की कागजात जब्त किए गए हैं। साथ ही कुछ, कुछ देसी कट्टा कारतूस भी जब्त किए गए हैं। इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. कितना बड़ा झटका ममता के लिए?
देखिए, mamata banerjee को अब ये समझ में नहीं आ रहा, लोग सड़कों पे आ रहे हैं और कह रहे हैं टीएमसी चोर है, चोर को जेल में डालो। और mamata banerjee के जो लीडर्स हैं, टीएमसी के जो नेशनल स्पोक्स पर्सन हैं, सुगतो राय ने कहा कि अगर किसी ने टीएमसी को चोर कहा तो चमड़ी उधेड़ दी जाएगी। ये वातावरण है, मतलब ये कि एक एक कार्रवाई के साथ साथ mamata banerjee की साख खराब हो रही है। अब क्या हुआ, ये हाली शहर का म्युनिसिपैलिटी का चेयरमैन है, is a big TMC leader. ये हाली शहर कहाँ है? ये हाली शहर आप कोलकाता से ईस्टवर्ड अगर आप जाएं तो आपको भाटपारा, नैहाटी और उसके बाद जो हाली शहर है, अब उसकी म्युनिसिपैलिटी का ये चेयरमैन है, मतलब ये बड़ा व्यक्ति है। छापेमारी हाली शहर में भी हुई, लेकिन इसका एक ठिकाना कोलकाता के एयरपोर्ट के पास न्यू टाउन में भी। अब न्यू टाउन के अंदर जब छापेमारी की गई तो 80 लाख कैश, भाई क्या कर रहे हो 80 लाख? और जो तस्वीरें आई हैं, नोट बड़े नए नए नजर आ रहे हैं। ये नोटों का पहाड़, ये म्युनिसिपैलिटी का एक चेयरमैन, उसकी ये साख है, ये धाक है, इतना काला पैसा इसके पास है, तो आप समझिए मंत्रियों के पास क्या-क्या होगा। ये नंबर 2 partha chatterjee का ये जो नोटों का पहाड़ मिला, तो इसका मतलब है कि पूरी की पूरी पूरा जो तंत्र है वो पूरी तरीके से करप्ट है। क्या मिला? सिर्फ 80 लाख रुपए कैश ही नहीं मिले, 3 करोड़ के आसपास, 2 करोड़ 80 लाख के आसपास के प्रॉपर्टी के कागज मिले हैं। भाई आप राजनीति कर रहे हो लूट मचाने के लिए, लेकिन मसला सिर्फ ये दो तीन करोड़ के प्रॉपर्टी और 80 लाख रुपए का नहीं है। जो एक बड़ी जानकारी आ रही है कि इसके विदेश में भी खाते हैं।
जी।
कहाँ? थाईलैंड। ये बताइए, जब partha chatterjee पकड़े गए, ये उनकी जो गर्लफ्रेंड अर्पिता, क्या मालूम चला कि बांग्लादेश से लेकर के थाईलैंड और सिंगापुर, इंडोनेशिया, हर जगह इनके बैंक अकाउंट्स, तो बड़े-बड़े लीडर्स के ज़्यादा देशों में और टीएमसी के छोटे लीडर्स में थाईलैंड में। तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है कि जिसको जानना और समझना चाहिए कि किस तरीके से बंगाल को पूरी तरीके से लूट का अड्डा टीएमसी ने बना दिया। अब सवाल यह है कि किस चीज़ के लिए छापेमारी हुई? तो ये चिटफंड खेल है। चिटफंड का मतलब क्या हुआ? गरीब लोगों को लूट के, आप ये समझिए कि एक तो टीचर की नौकरी दे रहा था, एक केस्टो है वो गाय की स्मगलिंग करवा रहा है, कटने के लिए वो बांग्लादेश भेज रहा है, और ये शख्स जो पकड़ाया है ये तो इसका पाप और भी खराब है, क्योंकि ये गरीब लोगों से रोज वो पैसा उठाने का जिस तरह का चिटफंड कर,
बताया जा रहा कोई पोंजी घोटाला है, उसका मुख्य किरदार है।
ये मुख्य किरदार है। बिना पॉलिटिकल सपोर्ट के इस तरह का काम नहीं होता। ये घोटाला किस तरह का, आप ये समझिए कि इस तरह के बहुत सारे घोटाले हुए हैं, शारदा चिटफंड ये वो। होता ये है कि इसमें आप गरीबों से कहते हैं कि भाई आपको हम ज़्यादा रेट के ऊपर हम रिटर्न देंगे, वो बेचारे रोज़ कमाते हैं, रोज़ कुछ जमा करते हैं, कोई डेली देता है, कोई वीकली देता है, कोई मंथली देता है, और आप उसको एक अच्छा रिटर्न देने के नाम पे आप उनसे पैसे ऐंठ लेते हो और उसके बाद रफू चक्कर हो जाते हो। ये बड़ी-बड़ी कंपनियों ने ये काम किया है। इस वजह से सहारा जो उनके मालिक जो सहारा श्री जो सुब्रतो राय वो जेल के अंदर है इसी काम में कि भाई आपने ये आपके ऊपर ये आरोप लगा और आप जेल के अंदर, बहुत सारे ये पर्ल ग्रुप का जो लफड़ा हुआ वो भी उसी का हुआ। ये तो निहायत ही आप इसको कह सकते हैं कि इससे घटिया पाप हो नहीं सकता कि आप राजनीति के क्षेत्र में हैं, समाज सेवा के क्षेत्र में हैं, आप बड़े-बड़े भाषण देते हैं कि गरीबों का उत्थान करने के लिए सरकार काम कर रही है। mamatabanerjee किस मुंह से वो बंगाल की जनता को
बताया जा रहा है कि ये Raju Sahani भी ममता के बेहद खासम खास थे। पहले तो अनुब्रत मंडल जेल में गए, उसके बाद partha chatterjee का नंबर आया, अब Raju Sahani भी सीबीआई की गिरफ्तारी में है। लेकिन mamatabanerjee को लेकर भी तो सवाल खड़े हो रहे हैं कि उनके खासम खास मंत्री इतने बड़े घोटाले में कैसे फंस रहे हैं।
देखिए, ये पूरा का पूरा तंत्र जो है बंगाल के अंदर में टीएमसी ने ऐसा खड़ा कर रखा है कि कोई भी भ्रष्टाचार घोटाला होता है उसमें पार्टी शामिल होती है। बिना पार्टी, जो लोग बंगाल में रहते हैं वहाँ आप ये समझिए, आप नॉर्थ इंडिया में जो लोग रहते हैं या महाराष्ट्र में रहते हैं, उनको ये समझ में ही नहीं आएगा कि बंगाल में किस तरीके से ऑर्गेनाइज क्राइम को बाकायदा अंजाम दिया जाता है। बिना रूलिंग पार्टी के इशारे से आप वहां अपना घर नहीं बना सकते। आप ये समझिए ये किस तरह का सिस्टम mamata banerjee ने क्रिएट किया है। वहां कोई भी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम बिना रूलिंग पार्टी के इशारे, उनके समर्थन के बगैर आप नहीं कर सकते, ये हकीकत है। और जब सीधे सीधी एक म्युनिसिपैलिटी का जो चेयरमैन होता है वो तो तय mamata banerjee करती है, पार्टी जीतती है, बस किस म्युनिसिपैलिटी का किस जगह का वो चेयरमैन कौन होगा ये सीधे सीधे mamata banerjee तय करती है। वहाँ कोई डेमोक्रेसी उस तरह का होता नहीं है, तो वो अपने लोगों को आप बिठाते हैं। आप इसलिए वहाँ बिठाते हैं क्योंकि आपको वहाँ पे जो लूट मचानी है, कुछ पार्टी के लिए भी, कुछ अपने लिए भी। और ये जो साहनी साहब पकड़ाए हैं, इनका तो मालूम चल रहा है कि पैसा जो है वो विदेश में भी, थाईलैंड में भी, और कैश आप इतना रख रहे हो, तो ऐसे लोगों को खिलाफ कार्रवाई लाजमी भी है। और सीबीआई ने जिस तरीके से पकड़ धकड़ करना शुरू किया है, मुझे लगता है कि अब दो दिन पहले भतीजे साहब ईडी के सामने थे, उसके बारे में भी खबर आ गई कि ईडी के सामने जो उन्होंने जवाब दिया वो मन लायक नहीं है। पिछली बार जो पूछताछ हुई थी और जो इस बार पूछताछ हुई, दोनों के जवाब में बड़ा ही कंट्राडिक्शन है। नंबर टू, partha chatterjee बहुत खराब हालत है जेल के अंदर, वो बाहर निकलने वाले नहीं हैं। केस्टो वो भी जेल के अंदर। तो आप देखिए भाई,
अभी बीजेपी कह रही है कि एक एक कर सभी नेता जेल जाएंगे, अभी तो शुरुआत है।
देखिए अगर भ्रष्टाचार जो कोई अगर किया है उसको तो जेल जाना ही चाहिए। अगर इस तरह के जो बेईमान किस्म के लोग अगर जेल जाते हैं तो उसका जो सबसे बड़ा रिजल्ट जो वो ये होता है कि आम जनता का, गरीबों का विश्वास हिंदुस्तान के सिस्टम, इन्वेस्टिगेशन, कोर्ट, पुलिस, इसके ऊपर बढ़ता है। बंगाल में न पुलिस की साख बची है, न सरकार की साख बची है, न तमाम उस तरह की एजेंसियों की साख बची है जो भ्रष्टाचार के ऊपर लगाम लगाते हैं।
धन्यवाद अपडेट के लिए। तो पश्चिम बंगाल में एक एक कर टीएमसी के बड़े नेता जेल जाते हुए नजर आ रहे हैं। पहले mamata banerjee के खासम खास partha chatterjee जेल में गए, जिनके घर से भी नोटों का पहाड़ नजर आया। उसके बाद अनुब्रत मंडल गौ तस्करी के मामले में ऑलरेडी जेल के अंदर है। अब तीसरा नंबर ममता के खास मंत्री, टीएमसी के बड़े नेता Raju Sahani का है, जिसे सीबीआई ने अरेस्ट कर लिया। सीबीआई ने Raju Sahani के कई घरों पर जाकर छापेमारी की, जहां से भारी कैश बरामद किया गया है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन अशोक के साथ मैं पूजा, capital TV.
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।
मैं राजनीति करता नहीं, पर राजनीति को बहुत गहरे तक समझता हूं। मैं लोगों के बीच रहता हूं, लोगों के मन को अच्छे से जानता हूं। पब्लिक और पॉलिटिक्स की हर नब्ज को खूब पहचानता हूं। संघर्ष की सियासत से सत्ता के सिंहासन तक मैं हर खबर से खरा सच निकालता हूं। ना कोई दौड़, ना कोई रेस। Capital TV, उत्तर प्रदेश।